Everybody, welcome to PracticeMock. आज के सेशन में हम बात करेंगे कि कैसे 18 जुलाई तक, क्योंकि लास्ट सेशन में हमने बात की थी कि 18 जुलाई को शॉर्ट नोटिस आ सकती है, तो उसी वीडियो को कंटिन्यू करके, क्योंकि मैंने उसमें बोला था आपको कि नेक्स्ट वीडियो में आ, इस पे हम डिटेल में बात करेंगे कि आने वाले दिनों में कैसे आप अपने स्टडीज़ को कंटिन्यू करो एंड कैसे आपको कुछ कुछ जो एग्ज़ाम के एस्पेक्ट्स हैं उनको कैसे लेके चलना है साथ में, कैसे उन सबको बैलेंस करना है। तो आज का जो सेशन है ये उनको बेनिफिट करेगा जिनकी पढ़ाई एटलीस्ट 1.5 मंथ्स या 2 मंथ्स पहले से स्टार्ट हो चुकी है। अगर उसके पहले जो लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे थे तो आज के सेशन में जो हम बातें करेंगे उनमें से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उनके लिए काफ़ी आसान होने वाली हैं, ठीक है। बट फिर भी 1.5 मंथ्स से अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं अच्छे से तो आपको बहुत, मतलब इसको हैंडल करने में काफ़ी आसानी होगी। अब ये सेशन आप ऐसे सोच के देखो तो बहुत सारे बहुत सारे एस्पिरेंट्स वर्किंग होते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो फुल टाइम स्टडीज़ कर रहे हैं, तो हर किसी के लिए एक ऐसा सिंगल प्लान बनाना वो भी पॉसिबल नहीं हो पाता। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कस्टमाइज़ कर लेना। आपको लगता है कि कोई कोई ऐसा टॉपिक जो इसमें लिखा है वो आपका हो चुका है बहुत अच्छे से, तो आप उसके जगह कुछ और ऐड कर सकते हैं जो मैंने इसमें बात के लिए छोड़ा हुआ है, राइट। तो ये आप थोड़ा सा देख लेना खुद से। अब पूरे प्लान को हमने दो फेज में बांटा, एक तो वो कि नोटिफिकेशन आने तक यानी 18 जुलाई तक। अब 18 जुलाई को अगर शॉर्ट नोटिस आती है तो कई बार ऐसा होता है कि नेक्स्ट डे फिर कंप्लीट नोटिफिकेशन आ जाती है, या फिर ऐसा होता है कि वन वीक के अंदर वो दे सकते हैं। बट हमने रेफरेंस टाइम आना है 18 जुलाई, जिस दिन शॉर्ट नोटिस आएगी, तो उस दिन तक यानी आपके पास लगभग ट्वेंटी डेज़ हैं। ट्वेंटी डेज़ में क्या करना है आपको, एंड फिर उसके बाद जो हमारा यहाँ पे सेकेंड रेफरेंस पीरियड है वो है 18 जुलाई के बाद, यानी नोटिस जब आ जाए तो उस दिन से लेके और Phase 1 का एग्जाम जिस दिन है उस दिन तक आपको क्या करना है। तो इसके बीच में जो बातें, जो टॉपिक्स आप देख सकते हैं या जो एक्टिविटीज़ आप कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी यहाँ पे मैंने लिख रखा है। तो सबसे पहले आते हैं जो हमारा फर्स्ट पार्ट है उस पर कि नोटिफिकेशन के आने तक आपको किन चीज़ों पे फोकस करना है। रिमेंबर, बहुत सारे डाउट्स होते हैं, जैसे आप में से बहुतों का ये रहेगा, कंसर्न रहता है बेसिकली कि हम मॉक्स लगाना कब से स्टार्ट करें, ठीक है, और मॉक्स लगाने की फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए। बहुत सारे डाउट्स हैं, तो वो भी हम यहाँ पे एड्रेस करने की कोशिश करेंगे और कैसे फेज़ टू और Phase 1 के टॉपिक्स में बैलेंस बनाएं। तो मैं अपने साइड से थोड़ा अटेम्प्ट इसमें देता हूँ, अगर आपको ठीक लगे तो आप ये फॉलो करना। सबसे पहला है कि फेज़ टू के लिए जो टॉपिक आपको रीड करना है स्पेसिफिकली, मतलब उसके लिए अलग से टाइम निकाल के जो आपको आपको रीड करना चाहिए वो है फिनांस एंड मैनेजमेंट। अब ये मैंने क्यों पिक किया है ये मैं बताऊंगा।
तो सबसे पहले आप ये समझ लो कि ईएसआई का जो पार्ट है, मतलब फेज टू में ईएसआई जो आता है, तो ईएसआई में होता क्या है बेसिकली, या तो वो किसी गवर्नमेंट स्कीम के लिए के ऊपर क्वेश्चन करेंगे, या फिर हो सकता है कि ईएसआई रिलेटेड जो न्यूज़ मतलब अदर देन गवर्नमेंट स्कीम्स हैं वहां से क्वेश्चन हो सकता है। इसमें एआरडी मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि पीआईबी में काफ़ी एग्रीकल्चरल स्पेसिफिक आर्टिकल्स भी आते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ नाबार्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप आरबीआई की ऑफिशियल सिलेबस देखो, अगर जो लास्ट ईयर की थी, तो उसमें इकोनॉमी वाले सेक्शन में एग्रीकल्चर का पार्ट भी आपको मेंशन हुआ दिखाई देगा। वो इसीलिए है बिकॉज इकोनॉमी का एक सेक्टर एग्रेरियन सेक्टर भी है जिसमें एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर्स आते हैं। तो इसलिए आपको बहुत डिटेल में नहीं, लेकिन एक होलिस्टिक व्यू आपको इसकी पता होनी चाहिए कि इकोनॉमी में चल क्या रहा है, ठीक है। अगर हम अगर हम एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं तो एग्रीकल्चरल आउटपुट कितना रह रहा है लास्ट ईयर में। अगर मान लो कि नेशनल इनकम की एस्टिमेट्स आई हैं तो उसमें इस सेक्टर का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है, ग्रोथ क्या रही है, ग्रोथ रेट क्या रही है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इकोनॉमी स्पेसिफिक हैं, जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो सकती हैं या फिर एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड हो सकती हैं। अगर मान लो कुछ ऐसा डेटा आता है कि मिल्क का कंजम्पशन इंडिया में बढ़ गया, आई आई थिंक जो लास्ट अपडेटेड फैक्ट है वो है 444 ग्राम पर कैपिटा शायद। इससे आप कंफ्यूज इससे आप कंफ्यूज मत होना कि मिल्क को हम ग्राम में क्यों कर रहे हैं, वो ऐसे ही लिखा होता है। तो अब ये सब जो चीज़ें हैं ये आपसे पूछी जा सकती हैं, क्योंकि in the end consumption and investment, इससे रिलेटेड बहुत सारे आपको सर्वेज और इन सब के बारे में सुनने को मिलेगा बार बार, जो कि ऑलरेडी हो भी चुका है एक। तो ये भी उसी उसी का पार्ट है। जस्ट बिकॉज ये एग्रीकल्चर या एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड है तो आप इसको छोड़ मत देना, आपको पढ़ना है। क्या नहीं पढ़ना है वो मैं बता देता हूँ। मान लो किसी की क्रॉप के ऊपर बात हो रही है, अब उसके क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या क्या हैं ग्रो करने के, तो उतने डिटेल में अगर कुछ दिया है तो वो आपको स्किप करना है। बट जो ऊपर ऊपर की बातें हैं वो आपको देखनी है, वो आपको याद रखना है, वहां से क्वेश्चन आ सकता है। और इनफैक्ट अगर लास्ट ईयर नहीं भी आया हो, ठीक है, तो अब ज़्यादा चांसेस बढ़ते हैं कि वहां से भी कुछ पूछ देंगे। हर साल आप नोटिस करना कि कुछ ना कुछ ऐसा पार्ट रहता है जो पिछले कुछ सालों में नहीं आया हो, ठीक है। तो मैं आपको ईएसआई के बारे में बता रहा था। तो ईएसआई में एक तो पहले स्कीम्स का पार्ट हो गया, दूसरा ईएसआई एआरडी रिलेटेड जो पीआईबी में न्यूज़ होती हैं अलग से, जो कि स्कीम्स नहीं है उसके अलावा है कुछ, ठीक है। जैसे मान लो कि ओएनडीसी के बारे में कुछ आया, मान लो कि किसी मिनिस्ट्री ने कोई एक्टिविटी की, मान लो कोई अपडेट आई है किसी सेक्टर के बारे में, तो वो सब पार्ट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद जितने रिपोर्ट्स होते हैं, खास करके जो यूएन एफिलिएटेड बॉडीज हैं, डब्ल्यू एच ओ का हो, आ, उसके बाद डब्ल्यू एच ओ का पार्ट, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ जो भी करेगा तो वो आपके सोशल इश्यूज का पार्ट ऑटोमेटिकली बन जाता है, मतलब हेल्थ केयर से रिलेटेड। वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है। अगर आप पुराने सिलेबस को देखो, जो आई थिंक दो साल पहले आया था, दो साल पहले के सिलेबस में बल्कि रिपोर्ट्स और ये सब के नाम भी लिखे होते थे। आपको वो मतलब एग्जाम्पल की तरह दिया जाता था कि आपको ये सब रिपोर्ट्स करने हैं, ये सब ये सब आपको ये सब इंडाइसेस करनी है। वो इसीलिए होता है ताकि आप समझ पाओ कि किस टाइप की रिपोर्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
मेरा पॉइंट ये है यहाँ पे बताने का कि जैसे मान लो ये आती है पासपोर्ट वाली इंडेक्स, अब वो फेज टू के लिए बिल्कुल रिलेवेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो एजेंसी उसको कंपाइल कर रही है, पब्लिश कर रही है, वो यूएन एफिलिएटेड नहीं है। I think हुरून्स का आता है कुछ ऐसा, आ, तो ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है फेज टू के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको यूएन एफिलिएटेड बॉडीज, वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, डब्ल्यूटीओ हो, डब्ल्यूएचओ हो, या फिर जो यूएन एफिलिएटेड नहीं भी हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे जैसे एक होता है जिसको हम बोलते हैं <clears throat> W E F, World Economic Forum. अब ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है और जनवरी या फरवरी में इसकी एनुअल मीटिंग भी हुई थी जिसमें जिसमें कि इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया। डब्ल्यू ई एफ काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए भी क्योंकि जी ट्वेंटी के बारे में जो आप सुनते हो इतना, तो जी ट्वेंटी की जेनेसिस वो डब्ल्यू ई एफ से ही हुई थी, इसलिए डब्ल्यू ई एफ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी काफ़ी सीरियसली लेती है। आपको उनके थ्रू जो भी रिपोर्ट्स आई हैं या फिर इंडाइसेस आई हैं उसको आपको अच्छे से करना है, और सिर्फ ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करना है, आपको उसे डिस्क्रिप्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी करना होगा। जैसे मान लो कि किसी इंडेक्स में कुछ ऐसा आया कि इंडिया ने इस पैरामीटर पे या तो बढ़िया किया है परफॉर्म या फिर बहुत ख़राब किया है, आपको दोनों से रिलेटेड पॉइंट्स पता होने चाहिए सो that आप उसको लिख पाओ। ये सब आपको बहुत जगह बहुत जगह काम आएगा। उसके बाद आई मीन जो बातें अभी मैंने की हैं उसके थ्रू मेरा पॉइंट बस ये था बताने का कि ईएसआई में बहुत कुछ आपका संपूर्णा फाइल के थ्रू भी होता रहेगा। बहुत कम ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो जिसको कि आप बोल सकते हो कि वो प्योरली स्टैटिक है, मतलब कि कोई चैप्टर अगर आपने ढंग से नहीं पढ़ा होता तो आप वो क्वेश्चन कर ही नहीं पाते बिकॉज वो न्यूज़ में कहीं भी कवर नहीं हुआ। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, ना के बराबर। तो ईएसआई का मैक्सिमम पार्ट आपका यहां से कवर हो जाता है, इसलिए एफएम को मैंने यहां पे डाला है, फिनांस और मैनेजमेंट को, क्योंकि फिनांस में जो कोर टॉपिक्स हैं, कोर कॉन्सेप्ट्स हैं, वो आपको पता होने चाहिए। जब तक वो पता नहीं होंगे, जैसे डेरिवेटिव के बारे में अगर आपको पता नहीं है, उसकी थ्योरेटिकल नॉलेज नहीं है आपको, तो न्यूज़पेपर में कोई भी आर्टिकल आए आप उसे रिलेट नहीं कर पाओगे, तो ये आपको पढ़ना ही पड़ेगा। जबकि ईएसआई में आ, बोलने को ईएसआई में भी ऐसा होता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप नेट पे सिंपली सर्च करो तो आपको समझ में आ जाएगा, उसके लिए आपको बहुत डिटेल्ड ऐसे स्टडी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं एज्यूम कर रहा हूं कि अगर आपने डेढ़ दो महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट की है तो आपका फिनांस और मैनेजमेंट में बहुत सारा चैप्टर खत्म हो गया होगा। इनफैक्ट मैं काफ़ी ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनसे मेरी बात होती है, तो उन्होंने ये सारे चैप्टर्स रीड कर डाले हैं अभी तक। इनफैक्ट उन्होंने रिविजन भी स्टार्ट कर दिया है इसकी। तो वो आपको देखना है कि आप किस स्टेज पे अभी हो, लेकिन आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि एटीन्थ जुलाई तक आप फिनांस एंड मैनेजमेंट का हर चैप्टर खत्म कर डालो एटलीस्ट एक बार, और अगर रिवीजन पॉसिबल है तो एटीन जुलाई तक आपको रिवाइज भी करते रहना है फिर इसको।
अच्छा, ईएसआई में जो टॉपिक आपको लग रहा है कि आ, मैं सारे टॉपिक की बात नहीं कर रहा, बस आपको एक या दो कोई पिक करना है जो आपको लगे कि इसमें मुझे बिल्कुल कुछ नहीं आता, जैसे मान लो नेशनल इनकम है तो वो आपको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले चैप्टर में मिल जाएगा। तो वहाँ पे जाके आपको थोड़ा सा रीड करना है उसको, ताकि आपको बाद की चीज़ें समझ में आए जो न्यूज़ में कवर हो रहा है या फिर जो यहाँ पे यहाँ पे कवर हो रहा है बेसिकली, तो वो भी आपको समझ में आ पाए। ओके, तो ये हो गया फिनांस एंड मैनेजमेंट का पार्ट, जिसमें आपको नोट्स रेफर करने हैं। नोट्स के बाद आपको चैप्टर टेस्ट देना है। अब हो सकता है कि आपने PracticeMock का कोर्स लिया हो या फिर आपने कोई और भी कोर्स लिया है, तो चीज़ें यही सब रहती हैं हर जगह। तो आपको उस चैप्टर में जाके सबसे पहले तो चैप्टर रीड करो, उसके बाद एक बार रिवाइज करके, आई I mean mean, जैसे ही आपका खत्म हुआ तो एक बार फिर से उसको देख लो, तुरंत उसके बाद उस चैप्टर का टेस्ट दे दो। टेस्ट देने के बाद क्या करना है कि अगर पॉसिबल है तो आपको कोशिश करनी है कि हर दिन कम से कम आप एक आंसर अभी लिख पाओ। ये मैं एटीन जुलाई तक की बात कर रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको बोलूँगा कि उस, आ, कुछ टाइम के लिए आपको इसको थोड़ा स्टॉप करना पड़ेगा। तो एक कम से कम descriptive question, I mean finance और मैनेजमेंट दोनों से मैं एक एक नहीं बोल रहा, लेकिन एटलीस्ट अगर एक क्वेश्चन भी आप हर रोज कर रहे हो तो आपके लिखने की हैबिट बनी रहेगी। अब हमारे कोर्स में जैसे फर्स्ट थ्री चैप्टर के क्वेश्चंस की लिस्ट वो ऑलरेडी हमने अपलोड कर दी है, तो आप वहां से कर सकते हो प्रैक्टिस। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं उसमें, आई थिंक ट्वेंटी वर्ड अभी है, और भी और भी उसमें अपलोड होंगे, तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं संपूर्णा में, जिसके बारे में मैंने बहुत कुछ बता दिया ऑलरेडी, लेकिन यहाँ पे मैं बताऊंगा कि आपको कितने मंथ्स का करना है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से अगर आप फेब से करते हो तो ये बहुत सेफ ऑप्शन रहेगा, और एज्यूमिंग कि एग्जाम सितंबर फर्स्ट वीक में है तो आपको अगस्त तक का पूरा पढ़ना पड़ेगा। अब आप एक चीज़ सोच के देखना, अगर आप अप्रैल मई मंथ का संपूर्णा या फिर पीआईबी सूत्रा देखो तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि कंटेंट बहुत कम हो गया है, स्पेशली गवर्नमेंट स्कीम्स, जिसके बारे में लोगों ने आ, हमारे टेलीग्राम के ग्रुप पे भी पूछा है बहुत बार। अब उसका रीज़न ये था कि पीआईबी में जब आर्टिकल्स नहीं आती हैं, क्योंकि हमारा इन दी एंड सोर्स वही सब होता है, तो अगर पीआईबी में ही आर्टिकल नहीं आ रही तो फिर हम उस पर बेस्ड कोई कंटेंट बना ही नहीं पाते। तो आर्टिकल जितनी थी उसके बेसिस पे कंटेंट वहाँ पे ऑलरेडी है और उतना ही रिलेवेंट है। तो जब अप्रैल मई में आर्टिकल्स नहीं है और मार्च मिड के बाद, मिड मार्च के बाद आर्टिकल्स बहुत कम हो गए थे, तो आप मान के चलो ये जो ढाई महीने का गैप है इसमें बहुत कम ही न्यूज़ ऐसी हैं जो कि फेज़ टू के लिए रेलेवेंट है। इसलिए ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चन फ्रेम करते टाइम जो भी वहाँ पे सेट कर रहे हैं पेपर, तो वो ऐसा हो सकता है कि थोड़ा पहले जाए, मतलब मार्च के पहले हो सकता है कि फेब में जाए। इसलिए फेब से करना मेरे हिसाब से सेफ ऑप्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। मैं वैसे रिकमेंड करूंगा कि आप फेब ऑनवर्ड्स कवर करें अच्छे से। फेब्रुवरी में आपको कंटेंट मिलेगा ज़्यादा, मार्च में उससे थोड़ा कम है, अप्रैल मई में बहुत कम है, तो ऐसा मत सोचना कि बहुत ज़्यादा मंथ्स हो गए हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी इसमें। तो फेब से लेके अगस्त तक का करना है आपको। रिपोर्ट्स जितने भी हैं, अभी जैसे मैंने कुछ देर पहले बोला कि इसमें ये रिपोर्ट्स और इंडाइसेस वाला जो पार्ट है वो आपको संपूर्णा के लास्ट पार्ट में मिलेगा, लास्ट वाले आ, लास्ट वाले सेक्शन में। अब उसमें बहुत सारे आर्टिकल्स ऐसे हैं जो कि phase वन जीए स्पेसिफिक है। जैसे मान लो कि कोई डिफेंस की एक्सरसाइज है, अब उसमें इंडिया के कॉन्टिजेंट को पार्टिसिपेट करना है, तो पीआईबी में उसके ऊपर अपडेट आती है कि इंडियन आर्मी ने या फिर मान लो नेवी ने या फिर आ, या फिर एयरफोर्स ने, इन्होंने अपनी कोई टीम भेजी है, तो वो पीआईबी में कवर होता है। एंड because वो पीआईबी में कवर होता है इसलिए हम उसको संपूर्णा में इंक्लूड कर लेते हैं। बट फरवरी, मार्च, इनफैक्ट आप अप्रैल मई का भी लेके चलो कि इतने महीने का इस टाइप की आर्टिकल्स आपको कवर नहीं करनी है। डिफेंस वाले, उसके बाद स्पोर्ट्स वाले, ये सब आप छोड़ देना। आप संपूर्णा के लास्ट सेक्शन में सिर्फ रिपोर्ट्स को देखो, रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स और इंडाइसेस को, एंड उसमें भी वैसे रिपोर्ट्स जो कि किसी ग्लोबल बॉडी ने, और जैसा मैंने बताया कि यूएन एफिलिएटेड या फिर कोई बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, जैसे कि डब्ल्यूएफ हो गई या फिर ओईसीडी है, तो जब ऐसे इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू कोई रिपोर्ट आती है वही आपको देखना है, बाकी सब आप छोड़ देना टिल मई। तो मतलब फेब से लेके मई तक के बीच में आपको सिर्फ ये करना है, और इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बस वो, बाकी आप स्पोर्ट्स, उसके बाद डिफेंस वाली चीज़ है, ये सब छोड़ देना, उसके बाद इंटरनेशनल रिलेशंस, ये सभी छोड़ना है आपको। अब हम आते हैं क्वांट रीजनिंग इंग्लिश पे। अब इसमें देखो, इसके लिए कुछ बताना बहुत मुश्किल है क्योंकि हर किसी का लेवल अलग है। किसी का हो सकता है क्वांट बहुत स्ट्रांग हो, किसी की हो सकता है रीजनिंग बहुत स्ट्रांग हो। तो मैं कोई यहाँ पे एक सिंपल यहाँ पे प्लान नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, जैसे क्वांट में देखो तो अगर आपका क्वाड्रेटिक बहुत अच्छा है तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब कितना अच्छा है उस पर डिपेंड करेगा कि आपकी वहाँ पे in the end, in the end accuracy क्या रहने वाली है। तो आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक इसमें एक्यूरेसी इंप्रूव नहीं होगी। तो मेरा सजेशन ये रहेगा अभी फिलहाल कि अगर आपने मान लो क्वांट को बहुत अच्छे से कर रखा है पहले, तब तो ये आपके लिए उतना रेलेवेंट नहीं रहेगा ये वाला पार्ट। लेकिन अगर आपने जस्ट स्टार्ट किया है या फिर आप श्योर नहीं है कि आपको किन टॉपिक पे फोकस करना है, तो उसके लिए मैं बता दूं कि क्वाड्रेटिक ये आपका अच्छे से होना चाहिए, और डीआई के सेट्स आप जितना लगा पाओ उतना आप लगाते रहना, क्योंकि ये दो ऐसे हैं टॉपिक, अगर आपने इस पे इस, इस, आ, यहाँ पे कमांड कर लिया तो मोस्ट लाइकली आपको कट ऑफ क्लियर करने में दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट है रीजनिंग का। रीजनिंग में आपको पता है कि सीआर बहुत क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से, एंड ये ऐसी चीज़ है जिसको आप शॉर्ट टर्म में ठीक नहीं कर सकते। शुरू में गलतियां आपसे बहुत होंगी, इसलिए आ, ये जस्टिफाइड रहेगा कि आप इसको जितना टाइम इसको चाहिए उतना आप दे पाओ, और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अभी से स्टार्ट करो।
ठीक है। आ, हमने टेलीग्राम के ग्रुप पे एक पीडीएफ भी शेयर की थी जहां से आप थोड़ा सा देख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके बाद नेट पे बहुत सारे सोर्सेज अवेलेबल हैं, बहुत सारे वीडियोस हैं, बहुत सारे साइट्स हैं जहाँ की जहाँ पे आपको सेट मिल जाती हैं इसकी, वहाँ पे आप एक्चुअली क्विज मोड में दे सकते हो अटैम्प्ट इसके। तो ये आपको करना है। उसके बाद सिलॉग, ये दो ये दो टॉपिक अगर आप अच्छे से कर ले रहे हैं तो रीजनिंग में कट ऑफ क्लियर करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन ये भी नहीं है कि सिर्फ यहीं पर लिमिट करना है आपको। मैंने ये दो टॉपिक्स ऐसे बताए हैं जो हर हाल में आपके होने ही चाहिए, ठीक है। ये हो गया। देन आते हैं इंग्लिश पे। तो इंग्लिश में आरसीज, यहाँ से आप सपोज टेन टू फिफ्टीन के बीच में कुछ भी आ सकता है क्वेश्चन, तो आरसी आपकी अच्छी होनी चाहिए। पैराजम्बल्स अगर आप ये दो कर लेते हो तो अगेन इंग्लिश में आपको कट ऑफ क्लियर करने में दिक्कत नहीं होगी। तो अभी आप क्या करो कि इन सब पे फोकस करो पहले अच्छे से। यहाँ पे इनका नाम मैंने इस, इसलिए लिखा है क्योंकि एक टाइम पे क्वांट रीजनिंग इंग्लिश में हर टॉपिक्स की, मतलब जितने भी सब टॉपिक्स हैं उसके, सबकी प्रैक्टिस करना पॉसिबल नहीं है, राइट। तो इसलिए आपको पहले थोड़ा सा फिल्टर करना पड़ेगा और चूज करने पड़ेंगे ऐसे टॉपिक्स जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने अपने वर्टिकल्स में, जैसे क्वांट में, रीजनिंग में और यहाँ पे इंग्लिश में। तो आप पहले इस पे फोकस करो, इसका फ़ायदा क्या होगा वो मैं बता रहा हूँ। जब मॉक देने की बारी आएगी, अगर उस समय तक आपने इसको ठीक अपना कर लिया है, ये आपका हो गया है, तो मॉक के टाइम पे क्या होगा कि अब आपको पता रहेगा कि मुझे कौन से क्वेश्चंस देखने हैं, और ओवरऑल जो लास्ट ईयर की कट ऑफ थी उसके आसपास के स्कोर में आप हो सकता है पहुंच जाओ इजिली। लेकिन अगर आप रैंडमली कुछ भी किए जा रहे हो तो वहां पे फिर दिक्कत आएगी। तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप पहले इन पे फोकस करो और ये जब हो जाते हैं उसके बाद आप एक्सप्लोर करो कि आप और कितने टॉपिक्स को अपनी स्ट्रेंथ बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है, बट इतना मिनिमम होना चाहिए और ये जल्दी से जल्दी हो तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओके, जैसे जैसे आप रीड करते जाओ वैसे वैसे आपको सेक्शनल टेस्ट जो कि फ्रीली अवेलेबल हैं सबके लिए, आप चाहे हमारे कोर्स आ, में इनरोल आपने कर रखा है या नहीं, ये सबके लिए इजीली अवेलेबल है। इनफैक्ट मिनी मॉक्स भी हमारे वो सबके लिए अवेलेबल है। अब मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि आपको मिलेगा कहाँ पे। तो सबसे पहले आ, आपको कोर्स में आना है। जब आप आरबीआई के कोर्स में आ जाओगे तो यहाँ पे देखो ये RBI grade B 2024 mini mocks, इसमें आपको Phase 1 और Phase 2 दोनों के मिनी मॉक्स फ्री में मिल जाएंगे अटेम्प्ट करने को, और ये बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए क्योंकि ये RBI Grade B के एग्जाम के लेवल पे बनाया गया है। एक ऑल्टरनेटिव है वो भी मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहाँ पे देखो तो एक आपको सेक्शन मिलेगा फ्री क्विज का, आपको इस पर क्लिक करना है।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर मान लो कि आपका लेवल अभी आपने जस्ट स्टार्ट किया, आपने पहले क्वांट और रीजनिंग को बहुत अच्छे से नहीं किया है, तो आप ये वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं क्वांट रीजनिंग के लिए, इंग्लिश के लिए। वरना अगर आपका बेसिक क्लियर है तो मैं बोलूँगा कि आप इसमें जाओ टॉपिक टेस्ट मेंस में, और यहाँ पे आके आपको क्वांट पे क्लिक करो या फिर रीजनिंग पे जो भी आपको प्रैक्टिस करनी है। अब आप देखोगे कि ऑलरेडी बहुत सारे टेस्ट यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं, राइट। डीआई के लिए 74, मिसलेनियस वाला 74, डीएस के लिए 61 टेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं। तो सोचो ये कितना ज़्यादा है, मतलब आपके प्रैक्टिस के लिए ये बहुत सही रहेगा। डीआई आप यहाँ से आराम से कर सकते हो, सिर्फ अगर आप यही सब करते रहो तो डीआई आपका बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आ, उसके अलावा आप ये देख लेना रीजनिंग का भी, वापस हम इस पे आते हैं। तो सेक्शनल टेस्ट मिनी मॉक्स देने के बाद आपको आइडिया लगेगा कि आपने जो रीड किया है ये सब, आ, या फिर आपने जहाँ से भी रेफर किया हो पहले, क्योंकि शुरू में थोड़ा समझना रहता है। अगर आपने पहले कोई एग्ज़ाम दे रखा है तो ये सब चीज़ें आपकी पहले से क्लियर होंगी, तो आपको थ्योरे उसका थ्योरेटिकल पार्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप स्ट्रेट अवे मिनी मॉक्स या फिर सेक्शनल मॉक्स में आ सकते हो। अगर कोई गलती होती है तो उसका सॉल्यूशन देखो, तो वहाँ से चीज़ें क्लियर होती जाएंगी और आपका फिर ये टॉपिक बहुत स्ट्रांग होता जाएगा। नेक्स्ट है इसमें जीए। अब जीए में देखो, वैसे जीए बहुत ज़्यादा अलग नहीं है, जो जो आपने रीड किया है संपूर्णा के थ्रू, तो जीए उससे बहुत ज़्यादा अलग नहीं है, बट इसको मैंने अलग से इसलिए लिखा है, यहाँ पे थोड़ा सा कैच है। अगर आप ध्यान से देखो तो संपूर्णा का सोर्स क्या है बेसिकली, पीआईबी हो गया, आरबीआई की साइट है, सेबी की साइट है, राइट। जीए में बहुत सारे आर्टिकल्स ऐसे आते हैं जो इन तीनों सोर्सेज में कवर नहीं होते, जैसे कि न्यूज़पेपर में किसी बैंक के ऊपर अपडेट आ गया, या फिर कोई ऐसा आई मीन स्पोर्ट्स का टूर्नामेंट चल रहा है जो जिसके बारे में कोई अपडेट पीआईबी में नहीं आई। नॉर्मली क्या होता है कि जब जब इंडियन टीम कोई कुछ जीतती है ऐसे, तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री उस पर कोई अपडेट लाती है पीआईबी में। कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ ना आए, राइट, तो न्यूज़पेपर करना जरूरी हो जाता है, या फिर जो भी जीए का सोर्स है आपका अलग से। अब उसमें बैंकिंग का हो सकता है, क्योंकि बैंकिंग की चीज़ें पीआईबी में नहीं आती। आ, किसी बैंक का सीईओ चेंज हुआ मान लो, या फिर किसी बैंक में कुछ ऐसी चीज़ हुई आ, जो यहाँ यहाँ पे कवर नहीं होती बट वो न्यूज़पेपर में कवर होती है, एंड उसके बाद फिर जीए का जो भी सोर्स आप रेफर कर रहे हो तो वो न्यूज़पेपर से भी उठाते हैं आर्टिकल्स। तो इसलिए मैंने इसको अलग से लिखा है यहाँ पे। इसमें आपको करना क्या है कि जीए आपको फेब से नहीं करना, जो मैंने संपूर्णा के लिए लिखा कि फेब से अगस्त के बीच में करना है। जीए में क्या करो कि आप जून आ, जून जुलाई अगस्त, ये अगर आप थ्री मंथ्स कर रहे हैं इतना बहुत है। बल्कि जून में भी अगर आप फिफ्टीन जून के बाद जो वीक थ्री एंड वीक फोर है अगर वो भी कर लो और वीक वन वीक टू छोड़ दो तो बहुत ज़्यादा इशू नहीं होना चाहिए। अब हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से आए, बट कितने क्वेश्चन आएंगे? जीए में एट्टी क्वेश्चन होते हैं, राइट। आपको एट्टी में एट्टी लाना नहीं है, जरूरत ही नहीं है उसकी।
लास्ट ईयर जैसे क्वेश्चंस थे तो अगर वैसे ही क्वेश्चंस इस बार आ जाएं या उससे थोड़ा सा टफ आए तो इन ऑल लाइकलीहुड आप 50 या 55 से ज़्यादा क्वेश्चन रीड ही नहीं कर पाओगे, उतना टाइम रहता ही नहीं है। तो जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे उतने, भले ही आपने चलो सब कुछ रीड कर लिया हो, आपको सब कुछ आता हो, लेकिन जिस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में और लास्ट ईयर जो आए थे, आपको रीड करने में भी बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि वो स्टेटमेंट बेस्ड बेस्ड ऐसे क्वेश्चंस होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप आपने उसको पाँच सेकंड में देख लिया, टिक करके बढ़ गए आगे, वो वहाँ पे आपको टाइम लगेगा प्रॉपर। तो आप 80 क्वेश्चंस कभी भी अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, ये मैं मतलब बहुत सर्टेनिटी के साथ बोल सकता हूँ ये बात। अगर आपको रैंडमली बिल्कुल टिक किया जाना है तो बात अलग है, लेकिन आप रीड करके चाहो कि 80 क्वेश्चंस हो जाए, नहीं है पॉसिबल। तो जब उतना नहीं है पॉसिबल अटेम्प्ट कर पाना, तो आप उतने के लिए फिर रीड क्यों करोगे? मेरा पॉइंट बस ये था। अगर आपने 30 टू 40 के बीच में स्कोर कर लिया जीए में तो भी बहुत ज़्यादा है, ये बहुत अच्छा स्कोर है, क्योंकि ओवरऑल अगर आप देखो तो आपका क्वांट में भी कुछ आएगा, रीजनिंग में भी आएगा। क्वांट रीजनिंग में चलो स्कोर बहुत कम हो सकता है क्योंकि उनकी कट ऑफ भी बहुत कम होती है, और वो इसलिए क्योंकि क्वेश्चन बहुत हार्ड होता है। बट फिर आपके पास इंग्लिश है, तो आप ओवरऑल स्कोर अपना इंप्रूव कर सकते हो, बढ़ा सकते हो इतना कि आपका कट ऑफ ईजिली निकल जाए। तो आपको थर्टी फोर्टी ही टारगेट करना है, इससे ज़्यादा ठीक है आ गया तो बहुत अच्छी बात है, बट फिर उसके लिए पढ़ना भी पड़ेगा उतना ही ज़्यादा। और उससे अच्छा है कि आपने जो रीड किया है उसी को आप बार बार रिवाइज करते रहो ताकि आपकी एक्यूरेसी अच्छी हो। तो ये आपको करना है जून का, जुलाई का, अगस्त का, या फिर जून हाफ का कर लो, सेकेंड हाफ का, मतलब थर्ड एंड फोर्थ वीक, जुलाई पूरा, अगस्त पूरा। अगर आपने इतना भी कर लिया तो बहुत है इतना, मतलब 80 नहीं लेकिन हो सकता है कि आप 60 क्वेश्चंस वहां पे अटेम्प्ट कर पाओ अच्छे से। अब इसमें बैंकिंग फिनांस है, ये आपको देखना है, नेशनल इंटरनेशनल ये सब देखना है। न्यूज़पेपर आज की बात से अगर आपने पहले नहीं रीड कर रखा हो या आपकी हैबिट नहीं है, मैं बोलूँगा कि आप न्यूज़पेपर स्टार्ट करो। अब होता क्या है यूजुअली कि मैक्सिमम जो चीज़ें हैं, खास करके जो गवर्नेंस रिलेटेड होती हैं, जैसे स्कीम्स हो गए, ईएसआई के आर्टिकल्स हैं, ये सब, तो इन सब का प्राइमरी सोर्स होता है पीआईबी। पीआईबी में कोई चीज़ कवर होती है तो उसके एक या दो दिन बाद आपको वो न्यूज़पेपर में भी दिख जाएगा कि उसके ऊपर बात हो रही है। और न्यूज़पेपर में जब वो आता है या फिर पीआईबी में आता है तो उसके एक या दो दिन के भीतर वो किसी जीए के सोर्स में कवर हो रहा होता है। और जीए का आप कोई भी सोर्स रेफर कर सकते हैं, वो चाहे हमारा अपना हो बजूका, चाहे और भी है, मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे सोर्सेज हैं। तो आपका जो भी मन हो वो आप रेफर करो, लेकिन मेरा सजेशन रहेगा कि आप कोई एक ही सोर्स रेफर करना, बार बार स्विच मत करना। और ये टेलीग्राम के ग्रुप्स पे जो बहुत सारे एक्सपर्ट्स आके आपको बोलते रहते हैं कि ये वाला अच्छा नहीं है, ये वाला अच्छा है, कोई एक सोर्स पकड़ो। शुरू में हो सकता है कि, कि चार से पाँच दिन आप चलो देख लो कि आपको कौन सा अच्छा लग रहा है, किनका तरीका आपको सही लग रहा है बताने का।
जब आपने वो डिसाइड कर लिया तो फिर उसी सोर्स को आप करते रहो, वहीं से रिवाइज करना है आपको एंड रिवीजन के पहले वहीं से आपको फर्स्ट रीडिंग करनी है। बीच बीच में अपने सोर्सेज चेंज मत करना किसी भी चीज़ के लिए। पीआईबी के लिए आप चाहे हमारा करो चाहे किसी और का करो, I know कि हर कोई मेहनत कर रहा है, या फिर अगर आप अपने खुद से भी नोट्स बना रहे हो तो उससे तो बेटर कुछ है ही नहीं। और जो भी सोर्स हो आपका, वो चाहे सेल्फ मेड नोट्स हो चाहे किसी और कोचिंग की रेफरेंस मटेरियल्स हो, कोई एक चीज़ पे टिक के रहना एग्जाम तक। अगर आप बार बार गोल पोस्ट अपने चेंज करोगे तो आप ही को दिक्कत होगी, फिर आप बहुत शांत होकर कर नहीं पाओगे चीज़ों को, राइट। उसके बाद न्यूज़पेपर का मैंने इसलिए बोला कि अगर आप न्यूज़पेपर हर दिन रीड कर रहे हो, और न्यूज़पेपर में मतलब किस टाइप के आर्टिकल्स रीड करने हैं, जैसे हमारे टेलीग्राम के ग्रुप पे देखोगे आप तो मिंट में हर दिन जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं उसकी हम लिस्ट बना के देते हैं, बट वो जो लिस्टिंग है वो मेंस के हिसाब से होती है, क्योंकि उसके अलावा भी बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हो, लेकिन वो फेज वन में पूछा जा सकता है, फेज टू में नहीं। फेज टू के लिए जो भी रेलेवेंट आर्टिकल्स हैं वो हम मिंट में वहाँ पे डालते हैं टेलीग्राम ग्रुप पे। बट इसके अलावा भी कुछ कुछ आर्टिकल्स ऐसे हैं जो आपको बस आप हेडिंग भी देख लो तो काम चल जाएगा आपका, जैसे कि किस बैंक का सीईओ कौन कौन अपॉइंट हुआ है, या फिर और भी बहुत सारे जैसे कि सिक्योरिटीज मार्केट से रिलेटेड कुछ न्यूज आ सकता है, जैसे कि किसी आ, बहुत ही स्पेशल टाइप का अगर मान लो कोई म्यूचुअल फंड लॉन्च हुआ है तो वो आपको न्यूज़पेपर में इजीली दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है कि बहुत ही बहुत ही मतलब फास्ट उसको आप बस रीड कर लो, आपको नोट्स नहीं बनाने उसके ऊपर। अगर आप एक बार देख लोगे तो होगा क्या कि जब आप जीए का अपना सोर्स जो भी है आपका वो आप रेफर कर रहे होगे तो आपको फिर चीज़ें वहाँ पे जानी पहचानी दिखेंगी, मतलब कि उसके बारे में आपने थोड़ा बहुत रीड कर रखा होगा पहले। अब ये फैक्टर जब आता है तो इसका इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है एक्चुअली, क्योंकि ऐसे आप अगर मान लो फर्स्ट टाइम जीए का सोर्स ही रीड कर रहे हैं बिना न्यूज़पेपर किए, तो आपको लग सकता है वहाँ पे कि आपके लिए सब कुछ नया है। बट अगर आपको न्यूज़पेपर रीड करने की हैबिट है तो जीए के सोर्स में आपको बहुत कुछ देखा हुआ सा लगेगा और फिर वो आप बहुत जल्दी कवर कर लोगे। तो ये थोड़ा सा एडवांटेज रहता है, आ, अगर आप चाहो तो इसको रेफर करो, मेरा सजेशन रहेगा कि आपको करना चाहिए। बट जो मेंस ओरिएंटेड आर्टिकल्स हैं, खास करके ऑपेट्स जो होते हैं जिसमें कि ओपिनियन बेस्ड आर्टिकल्स होते हैं, अगर नहीं है पॉसिबल, टाइम नहीं है आपके पास, आप रीड नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन उसकी लिस्ट जरूर बनाना कि हर दिन के आर्टिकल में, जैसे जो हम मिंट का मिंट का दे रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, उस दिन क्या क्या आर्टिकल्स ऐसी आई थी। अब वो आर्टिकल्स बहुत काम के होते हैं। इनफैक्ट जो हमने फिनांस मैनेजमेंट की बात की है तो मैनेजमेंट सबको पता है कि स्टैटिक होता है पूरा, बट ये एंटायरली ट्रू नहीं है, क्योंकि जो ओपिनियन बेस्ड आर्टिकल्स आते हैं न्यूज़पेपर में, उनमें से बहुत आर्टिकल्स ऐसे भी होते हैं जो कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस के ऊपर हों या फिर एथिक्स के ऊपर हों। तो जब एथिक्स के कॉन्सेप्ट आप रीड कर रहे होंगे और आप रिकॉल रिकॉल कर पा रहे हो वहाँ पे कि न्यूज़पेपर में इसके इसके ऊपर कोई आर्टिकल भी आई थी, तो आप तुरंत अपने नोट्स में जाके उसको ऐड करोगे, सो that अगर उस टॉपिक के ऊपर मान लो मैनेजमेंट में डिस्क्रिप्टिव आ गया लिखने को, तो आप ये डेवलपमेंट जिसके ऊपर न्यूज़पेपर में आर्टिकल आई थी, आप वहाँ पे मेंशन कर पाओ। इससे क्या होगा कि आपका आंसर बहुत अच्छा दिखेगा और बहुत डिफरेंट दिखेगा बाकियों से, क्योंकि मोस्टली लोग एथिक्स और इसमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस में स्टैटिक बातें ही लिख रहे होते हैं, तो न्यूज़पेपर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। उसके बाद आता है क्विज। तो आपने रीड तो कर लिया और फ्री में भी बहुत सारे सोर्सेज अवेलेबल हैं। इनफैक्ट हमारा बजूका भी वहाँ पे साइट पे आपको फ्रीली अवेलेबल है, मिल जाएगा। आप वो रेफर कर लो या कोई और भी रेफर कर लो। टेस्ट के लिए अगेन मैं आता हूँ यहाँ पे, आप देखना कि जो मेंस वाला सेक्शन है जो मैंने आपको लास्ट टाइम दिखाया था, उसमें करंट अफेयर्स का पार्ट भी है। करंट अफेयर्स पे आप क्लिक करो। अब आप यहाँ देखोगे कि यहाँ वीकली बेसिस पे, जैसे जून अभी वीक वन और सॉरी हाँ वीक वन और वीक टू का अपलोड हो चुका है, और वीक वन में भी वन में भी आपको दो टेस्ट दिखेंगे, यानी टोटल आपको वन वीक वन वीक से आपको हंड्रेड क्वेश्चंस यहाँ पे करने को मिल रहे हैं। इतने क्वेश्चंस अगर आप अटेम्प्ट कर लो, ये क्योंकि बैंकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जाता है, ठीक है, तो हो सकता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस आरबीआई के लिए रेलेवेंट आपको ना लगे। हंड्रेड में फिर भी अगर मान लो फोर्टी फिफ्टी भी फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस भी काम किए हैं आपके, तो इतना बहुत है प्रैक्टिस के लिए, ये बहुत हेल्पफुल है। तो ये मत सोचना कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो रेलेवेंट नहीं है आरबीआई के लिए, वो होना मतलब जस्टिफाइड भी है क्योंकि ये बैंकिंग के लिए बनता है, ठीक है, बट प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छा है ये, मेरा पॉइंट बस ये है। तो आप इसके थ्रू प्रैक्टिस कर सकते हो। जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि रेलेवेंट नहीं है उसको फिर छोड़ दो, आप बढ़ जाओ आगे, लेकिन जो रेलेवेंट है उसको अटेम्प्ट करना, वहां से आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये था पार्ट हमारा आ, कि जब नोटिफिकेशन आती है उसके पहले क्या करना है। और इतना टाइम है, देखो जुलाई तो अभी आया नहीं है, अगस्त भी नहीं आया, तो प्रैक्टिकली आपको अभी जून का ही करना है। तो सबसे पहले जून का करके ख़त्म करो। और जो मैंने बताया कि अगर आप सेकेंड हाफ ऑफ जून भी करते हो तो भी काफ़ी है। तो, तो जून वीक थ्री कर लो, वीक फोर कर लो, उसके बाद जैसे ही जुलाई का फर्स्ट वीक का आता है कंटेंट, आप उसको रीड करके फिर से वहाँ पे जाके टेस्ट दे देना। तो ये डुएबल है, बहुत ज़्यादा इसमें है नहीं करने को आपके, आपके पास अभी। आपको जो मेहनत लगेगी वो लगेगी इन दोनों में ज़्यादा, खास करके उनके लिए जिन्होंने इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से किया नहीं है अभी तक। तो आप इस पे फोकस करो अभी फिलहाल बीस दिन में, और यहाँ पे फोकस करो। और संपूर्णा में क्या करना है कि अगस्त तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, बट ना तो अभी जून का कंटेंट आया है, ना अभी जुलाई का आया है, क्योंकि जुलाई मंथ ही नहीं आया अभी, राइट। तो ये सब तो बाद में आएंगे ना। अभी के जो आपके पास अवेलेबल है वो है फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, ये फोर मंथ्स का, जिसमें अप्रैल और मई में कंटेंट बिल्कुल नहीं है। ये आप चाहो अगर तो ये एक से दो दिन में ख़त्म हो सकता है। तो आपके पास करने को क्या रहेगा अभी, फरवरी का और मार्च का।
बजट वगैरह जो जो हमने भी दिया था फ्री में ऐसे, तो टेलीग्राम पे भी अवेलेबल है, ब्लॉग पे भी अवेलेबल है, आप वहाँ से चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। बट मेरा सजेशन रहेगा कि इंटरिम बजट की समरी आप अभी रीड मत करो, वैसे भी फुल बजट आने वाला है तो वो जब हम पब्लिश करेंगे तब आपको रीड करना रहेगा वो, तो अभी आप उसको छोड़ दो, बजट छोड़ दो, वो अभी देखने की जरूरत नहीं है। तो ये पार्ट हो गया। अच्छा, अब मान लो कि नोटिफिकेशन आ गई, अब हम एंटर कर चुके हैं 18 जुलाई ऑनवर्ड्स वाले फेज में। अब वहां पे किन चीज़ों पे फोकस करना है, तो जो आपने फिनांस और मैनेजमेंट के पोर्शंस रीड किए हैं, यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे आपको फर्स्ट रीडिंग नहीं करनी है किसी भी चीज़ की, मतलब किसी भी चैप्टर की। जितना आपने रीड, जितना आपने रीड किया है, मान लो कि हो सकता है तीन चार चैप्टर्स बच गए हों, पाँच छः बच गए होंगे, जितना भी हो वहां तक आपको छोड़ देना है। जो आपने रीड कर रखा है ऑलरेडी, आपको बस वही रिवाइज करते रहना है। और ये रिवीजन वीकली होनी चाहिए कि फिनांस और मैनेजमेंट को मिला के आप अगर दो से तीन चैप्टर्स रीड कर पा रहे हो, मतलब रिवाइज कर पा रहे हो सॉरी, तो इतना काफ़ी है। आप कोशिश करना कि तीन हो जाए, कोशिश करना कि तीन हो जाए, क्योंकि नोटिफिकेशन से लेके एग्जाम तक लगभग मान के चलो कि अराउंड 45 डेज का गैप होता है। तो 45 डेज का मतलब क्या हो गया, सिक्स वीक्स। सिक्स वीक्स में आप 18 चैप्टर्स रिवाइज कर चुके होगे बहुत अच्छे से, जो कि आपको फेज टू में काफ़ी हेल्प करेगा। और इस बार Phase 1 और फेज टू में थोड़ा गैप रहने वाला है। पिछली बार जैसे 20 दिन थे तो इस बार ज़्यादा मिलेगा आपको। तो आप इसका मतलब स्ट्रेस मत लेना कि कुछ चैप्टर्स रह गए हैं वो आपने रीड नहीं किया है, वो बाद में भी हो सकता है, बट जितना भी हो गया है वो आपको रिवाइज करना है। जो आपने टेस्ट दे रखे हैं उस चैप्टर के, वहां पे फिर से जाओ। अगर री अटेम्प्ट का ऑप्शन है, जो भी आपने आपने कोर्स लिया अलग से, तो आप उसको करना। अगर री अटेम्प्ट का ऑप्शन नहीं है और तो होता क्या है कि जो क्वेश्चन आपने गलत किया है तो उसका आंसर आपको दिखेगा नहीं, वो आपको फिर से क्लिक करना पड़ेगा वहाँ पे। तो ये करके आप रिवाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि जो क्वेश्चन आपके पहले गलत हुए थे तो उसमें आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो। आप 18 जुलाई के बाद, मतलब जब तक Phase 1 एग्जाम हो नहीं जाता तब तक मैं बोलूंगा कि आप डिस्क्रिप्टिव की प्रैक्टिस मत करो, क्योंकि ये आपका टाइम खाएगा और आपको यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, सबको पता है कि आइडियली Phase 1 Phase 2 के साथ चलती है प्रिपरेशन, तो इसके लिए हमने इसके पहले वाले स्लाइड में रखा भी था कि आपको एक दो क्वेश्चन करना है, आप अभी करते रहो सो that आप बाद में अफोर्ड कर पाओ कि आप कुछ दिनों के लिए छोड़ दो उसको। अब ये बातें मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं वैसे पर्सनली बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने 2022 में इंटरव्यू दिया था, बट 2023 में उनका Phase 1 भी क्लियर नहीं हो पाया, या तो क्वांट की वजह से या फिर रीजनिंग की वजह से। ऐसी सिचुएशन आपके साथ ना हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको Phase 1 को भी बहुत रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी जितनी ये डिजर्व करती है। तो अब तक आपने कर लिया डिस्क्रिप्टिव जो भी करना था वो आप 18 जुलाई तक करो।
जितना भी रीड करना था आपको फेज टू के टॉपिक फर्स्ट रीडिंग, वो आप 18 जुलाई के पहले करो, उसके बाद आप ब्रेक दे दो। आप उसको रिवाइज करते रहना सो that जो आपने मेहनत पहले दी है वहाँ वो वेस्ट ना हो जाए। रिवीजन नहीं करोगे तो दिमाग से चीज़ें निकल सकती हैं, इसलिए आपको रिवीजन करनी है बस, कोई नया टॉपिक रीड नहीं करना। नेक्स्ट आते हैं हम इसमें संपूर्णा में। अब यहाँ भी रिवीजन ही चलेगा और जो न्यू मंथ्स के आ रहे हैं तो वो आपको रीड करना रहेगा। तो ये चीज़ फिर भी डुएबल है और अगेन इसके थ्रू आपका ईएसआई भी कवर हो रहा है, भले आप इसको रियलाइज नहीं कर पा रहे बट ईएसआई यहीं से मैक्सिमम होता है। उसके बाद आ, हम आएंगे मॉक्स पे। एंड उसके पहले आ, अगर आप हमारे टेलीग्राम पोस्ट पे जाके देखो, मतलब ग्रुप पे, आ, तो हमने लास्ट ईयर पोस्ट भी किया था कि जो क्वेश्चंस आए थे Phase 1 में भी फेज़ 2 में भी, तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली दो या तीन महीने के भीतर, मतलब एग्जाम से जस्ट पहले, वहाँ के कंटेंट से आपको दिख जाएगा कि यहीं से आया था। ठीक है, तो ये आपको करते रहना रिवीजन भी, और जो नया कंटेंट आता है वो भी आपको रीड करना है। और ये आपको करना है बिल्कुल, आप ऐसे सोचो कि जैसे ही किसी भी मंथ का, जैसे अभी जून खत्म होगा तो हो सकता है कि चार से पाँच दिन के भीतर में जून मंथ का भी आ जाए। जैसे ही कुछ भी नया पब्लिश होता है संपूर्णा के अंडर, वो आपको तुरंत खत्म करना है जितनी जल्दी हो सके। इसका मतलब ये नहीं कि आप ऊपर ऊपर से पढ़ लो, वो आपको डिटेल में ही पढ़ना है, लेकिन कोशिश करना कि उसको थोड़ा प्रायोरिटी पर रख के जल्दी से ख़त्म कर पाओ, ताकि यहाँ के लिए टाइम मिल पाए आपको। अब मॉक्स के लिए क्या करें? मॉक्स के लिए एक तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने कोर्स ले रखा है हमारा तो आपको मॉक्स ऐसे भी मिल जाते हैं। अगर आपने कोई और भी कोर्स ले रखा है तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप एटलीस्ट दो जगह के मॉक्स को अटेम्प्ट करना। ठीक है, किसी भी दो कोचिंग साइट के मॉक्स लेके, दो से ज़्यादा भी कर सकते हो आप, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि आपको इतना टाइम मिल पाएगा, क्योंकि मॉक्स अटेम्प्ट करके छोड़ना नहीं होता है, उसकी प्रॉपर एनालिसिस भी करनी होती है। अगर दो घंटे का पेपर है तो आइडियली आपको उतने उतना ही टाइम उसकी एनालिसिस करने में भी लग जाएगा। तो अगर आपने तीन चार जगह के मॉक्स ले लिए फिर आपसे वो नहीं हो पाएगा हैंडल। तो इससे अच्छा है कि दो जगह का ही लो, इतना काफ़ी होता है। अब वो आपको करना कैसे है, तो फुल लेंथ मॉक्स आपको देने हैं ऑल्टरनेट डेज पे। जैसे एक आपने आज दे दिया फुल लेंथ का, और 18 जुलाई के बाद ही करना आप इसको स्टार्ट, क्योंकि तब तक जो हमने लास्ट स्लाइड में देखा कि आपके क्वांट के दो टॉपिक्स बहुत अच्छे से हो गए रहेंगे, रीजनिंग के दो टॉपिक बहुत अच्छे से हो गए रहेंगे, इंग्लिश पे आपकी प्रैक्टिस हो रखी होगी बहुत सारी, और जो सेक्शनल मॉक्स थे वो लगाते लगाते आपकी काफ़ी हद तक प्रैक्टिस हो जाएगी इतनी कि अब आप फुल लेंथ को अटेम्प्ट कर पाओ, उसके लिए आप रेडी हो जाओगे। इसलिए ऑल्टरनेट डेज पे फुल लेंथ मॉक्स अगर अवेलेबल है तो, या फिर आप इस गैप को बढ़ा के दो दिन भी कर सकते हो, डिपेंड करता है कि अवेलेबिलिटी क्या है। उसके बाद आपको उसकी कंप्लीट एनालिसिस करनी है। मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं, वो आपने नोटिस किया होगा कि हम उसके बारे में श्योर नहीं होते, लेकिन हम मार्क कर देते हैं और फिर बाद में पता चलता है कि ये हमारा सही हो गया। बट जब आप टेस्ट को सबमिट करोगे और उसके बाद आओगे उसके एनालिटिक्स वाले पार्ट पे या फिर सॉल्यूशन वाले पार्ट पे, तो जो आपको ग्रीन दिखता है, ग्रीन दिखता है मतलब वो आपका सही हो गया, तो आप ये एज्यूम कर लेते हैं कि हाँ ये तो मुझे आता ही था, तो इसको मैं क्यों देखूं, जो कि बहुत ही गलत अप्रोच है। कई बार क्या होगा कि आप गलत तरीके से भी सही आंसर पे आ जाते हो। हो सकता है कि क्वेश्चन कुछ और पूछा गया था, आपने सोच कुछ और लिया, लकली आपका आंसर वो सही हो गया। इसलिए आपको एक एक क्वेश्चन की एनालिसिस करनी है कि आपने जो सोच के अटेम्प्ट किया था तो वो लॉजिक वहां पे वर्क कर रहा है या नहीं। खास करके जीए में ये ये बहुत होता है। तो आपको उसकी प्रॉपर एनालिसिस करनी है और एनालिसिस आपको एग्जाम देने के तुरंत बाद ही करनी है। मतलब जो आप मॉक दोगे तो मॉक अटेम्प्ट करने के बाद आपको तुरंत ही करनी है। बीच में चलो थोड़े टाइम के लिए ब्रेक ले लो, आधे घंटे का, एक घंटे का, लेकिन आपको सेम डे करना चाहिए, वरना अगर आप दो तीन दिन बाद करोगे तो आप बहुत सारी चीज़ें भूल जाओगे कि आपने क्या सोच के ये मार्क किया था, तो एनालिसिस अच्छे से नहीं हो पाएगी। जब तक आप अच्छे से एनालिसिस नहीं करोगे, अगेन मैं इसको वो कर देता हूँ समराइज, एनालिसिस अगर अच्छे से नहीं कर रहे हो तो कोई फायदा नहीं है फिर मॉक देने का। तो इसलिए आपको प्रॉपर टाइम चाहिए मॉक्स के लिए भी और उसकी एनालिसिस के लिए भी। तो इसलिए हमने इसको ऑल्टरनेट डेज पे रखा है, या फिर आप चाहो तो आप इसको दो दिन का गैप भी दे सकते हो, इसमें आपके ऊपर है वो। फिर है सेक्शनल टेस्ट। अब ये आपने देना ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया था, लास्ट स्लाइड में हमने देखा कि कैसे डीआई के, डीएस के, ये सब के वहाँ पे मॉक्स थे पड़े हुए हैं। बट अगर आप देखो तो उसमें जो नंबर्स है ना वो अराउंड सिक्सटीज़ के आसपास थे, मतलब हर टॉपिक से सिक्सटी सिक्सटी मॉक्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। हालांकि सब में आपको टेन क्वेश्चन ही मिलेंगे, बट फिर भी सिक्सटी मॉक्स हो चुके हैं अपलोड। तो ऐसी पॉसिबिलिटी है कि वो सारा का सारा आपका खत्म नहीं होगा, इनफैक्ट हो सकता है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट ही हो। तो जो रिमेनिंग पार्ट है वो आप यहाँ पे करते रहो, और अब आप, अब आपको इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी। जैसे डेली जिस दिन आपका फुल लेंथ मॉक नहीं है उस दिन आप सेक्शनल मॉक दो और कम से कम तीन चार दो, क्योंकि अराउंड फोर्टी क्वेश्चन ही रहेंगे और आपका फिर जल्दी जल्दी खत्म भी होता रहेगा वो। तो आपको यहाँ पे three to four mocks sectional test ये आपको देने हैं हर रोज। फिर है मिनी मॉक्स, जो कि RBI grade B course का पार्ट था वैसे, लेकिन वो फ्रीली अवेलेबल है, तो आप वहां पे भी जाके करते रहना अटेम्प्ट। उसके बाद न्यूज़पेपर की अब आपको सिलेक्टिव रीडिंग करनी है। जैसे पहले जो मैंने बताया था कि बहुत सारे टाइप के आर्टिकल्स होते हैं जो पीआईबी में कवर नहीं होते, मतलब जो आपका Phase 1 में आ सकता है, और Phase 2 के लिए भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस या फिर एथिक्स, इन सबसे रिलेटेड वहाँ पे आर्टिकल्स रहते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि जो आपको रीड करना है प्रॉपर, या तो ऐसा हो सकता है कि आप उसको छोड़ दो मेरा सजेशन रहेगा कि एकदम से मत छोड़ना, आप बस वैसे आर्टिकल्स देख लो ऊपर ऊपर वाले जिसमें आपको ज़्यादा टाइम ना देना पड़े, जिसमें इन डेप्थ एनालिसिस है, मान लो कि ओपिनियन वाले जैसे आर्टिकल्स होते हैं वो आप छोड़ सकते हो अभी। इस बीच में जो भी काम के आर्टिकल्स आएंगे उसकी लिस्ट मैं बना लूंगा और वो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। बल्कि हम इस पर यूट्यूब का बाद में ऐसे सेशन भी करेंगे कि जो अभी रिसेंट वन टू टू मंथ्स में जो अच्छे आर्टिकल्स आए हैं जिससे कि डिस्क्रिप्टिव में पूछा जा सकता है, तो वो आपको मिल जाएगा ऐसे भी अलग से। तो आप यहाँ पे एफर्ट मत डालना, आप बस Phase 1 स्पेसिफिक जो आर्टिकल्स हैं उन्हीं को देखो और बहुत जल्दी जल्दी उसको देख के ख़त्म करना है, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना। ये हो गया। जीए में अब आप कोशिश करना कि जो डेली जीए का कंटेंट आता है, बहुत सारी जगह का आता है, अगर आप वो रीड कर पा रहे हो तो फिर बहुत अच्छा रहेगा। अभी तक मैंने जून का या फिर उसके उसके पहले का मैंने डेली कंटेंट आपको रीड करने को सजेस्ट नहीं किया था, बट 18 जुलाई के बाद से क्योंकि 45 डेज रहेंगे एग्जाम में और ये टाइम बहुत ही क्रूशियल है, इनसे इनफैक्ट क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आते हैं, इसीलिए मैं सजेस्ट करूंगा, और अगर हो पाए तो आप फर्स्ट जुलाई से ही स्टार्ट कर देना। लेकिन अगर फर्स्ट जुलाई से नहीं कर पा रहे हो, because वहाँ पे क्वांट और रीजनिंग में भी टाइम देना है आपको, तो अगर उस समय नहीं हो पा रहा है तो एटलीस्ट 18 जुलाई के बाद से आप हर दिन के जीए का पीडीएफ वो रेफर करना स्टार्ट करो। और सैटरडे संडे को क्योंकि नहीं आती हैं पीडीएफ्स, तो अब आपको टाइम मिल जाएगा कि जो आपने रीड कर रखा है पूरे वीक में, तो या तो उसकी वीकली फाइल होगी या फिर उन सारे पीडीएफ्स को जो कि आपने मंडे टू फ्राइडे रीड किया है उसको आप रिवाइज भी कर लेना वीकेंड्स पे। उसके बाद इसकी रिवीजन तो चलती रहेगी। अब आपको प्रीवियस मंथ का भी थोड़ा सा स्टार्ट करना है, तो अब मान लो कि जून का आ जाएगा तो आप इसको जुलाई में रीड करोगे, उसके साथ साथ आपको थोड़ा सा पहले का भी करना पड़ेगा। तो I think एक मंथ का कवर करने में दो से तीन दिन काफ़ी हैं, दो से तीन दिन काफ़ी हैं। इतना टाइम दे के जब आपका ख़त्म हो जाइए तो आप प्रीवियस प्रीवियस मंथ्स का इसको आप रिवाइज करना रिवाइज करना स्टार्ट कर देना। बाकी मैंने टेस्ट के बारे में बता ही रखा है, तो ये सब चीज़ें आप करो। मुझे लगता है कि जो मैंने कोशिश की है यहाँ पे बताने की, वो मैंने की है कि बहुत बैलेंस रख पाऊँ मैं चीज़ों को, phase two, phase one, phase two दोनों। अब आपको इसमें कोई भी चेंज करना हो तो आप आराम से कर लो, क्योंकि जैसे मैंने बोला शुरू में कि एक सिंगल प्लान सबके लिए वर्क नहीं करता, तो थोड़ा बहुत अगर आपको इसमें कस्टमाइज़ करना है तो आप कर लो, लेकिन कोशिश आप ये करना कि बैलेंस अच्छे से बना रहे, सो that आपको बाद में दिक्कत ना हो। प्रिपरेशन हमें अभी Phase 1 की करनी है, लेकिन Phase 2 को भी दिमाग में रखना है कि Phase 2 में दिक्कत ना हो। इसके लिए आपको कुछ टॉपिक्स अभी से करने पड़ेंगे, आप इसको छोड़ नहीं सकते। अगर आपने ये सोचा कि पहले Phase 1 मेरा पूरा हो जाए अच्छे से, उसके बाद रिजल्ट के बाद मैं Phase 1 Phase 2 के लिए स्टार्ट करूंगा, तो फिर बहुत दिक्कत होगी और Phase 2 के आगे जाने की पॉसिबिलिटी बहुत आपकी रिड्यूस हो जाएगी। तो आपके ऊपर है क्या करते हो। मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप इसको फॉलो करो, थोड़ा बहुत वो कर देना, कस्टमाइज़ कर देना। मान लो कि आप अगर वर्किंग हो तो आपको तीन चार सेक्शनल टेस्ट देने का टाइम नहीं मिल पाएगा, तो उसके जगह पे आप एक या दो दो, लेकिन फिर आपको मेहनत करनी पड़ेगी कि आप इन सबको फिर उसी रेशियो में एकोमोडेट कर पाओ। तो ये आप अपने एंड से देख लेना। बाकी Phase 1 एग्जाम के बाद फेज़ 2 के लिए हम अच्छे से बात करेंगे कि उस बीच में क्या करना है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।